Hello guys, welcome to EDUANKURAN. मैं हूं आपका दोस्त अश्विनी कुमार और मैं आज के इस वीडियो में बनकेवरा भाग एक की जो कहानी है जखम, तो जखम का भावार्थ आपके सामने रखने जा रहा हूं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब टू EDUANKURAN। आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। जखम, तो जखम के जो लेखक हैं उनका नाम है श्रीकांत। श्रीकांत जो है समाज में जो घटित होने वाली जो कई विचारधाराएं हैं, जो हमारे समाज में आसपास में जो घटित होता है, उसी से प्रेरणा लेकर ये जखम नाम की जो कहानी है वो हमारे सामने रख रहे हैं। और इसमें कई तरह की चीज़ों को वो उन्होंने उजागर किया है, जिसमें मैं आपके सामने एक ओवरव्यू रख देता हूँ। जैसे कि हमारे समाज में एक है डाइन प्रथा, जो कि एक कुप्रथा है, उसको इन्होंने उजागर किया है। दूसरा, इन्होंने किसी भी मनुष्य का व्यवहार कैसा बदल जाता है उसको उजागर किया है। और समाज में, हमारे नागपुरी समाज में, झारखंड में लोग कितना प्यार रखते हैं, स्नेह रखते हैं, उसको भी अपनी इस कहानी के माध्यम से हमारे सामने दर्शाया है। तो आइए कहानी को शुरू करते हैं। फौजी से मोर भेंट रेल स्टेशन में होलक। देहात कर स्टेशन में शहर तरी आदमी कर रेला नहीं रहेला, मुदा कुदा दौड़ी गाड़ी चढ़े कर कारण रहे हमरे कर गांव कर स्टेशन में गाड़ी थोड़ी देरी ले थड़ुआएला। तो इसका भावार्थ होगा भौजी से मोर। देखिए भौजी का मतलब होता है भाभी से, भाभी से लेखक का जो भेंट होता है वो रेलवे स्टेशन में होता है, ठीक है। और देहात का स्टेशन में शहर तरी आदमी का रेला नहीं रहेला, इसका मतलब होता है आदमी का रेला मतलब कि आदमी का भीड़ शहर के जैसा गांव में या देहात में नहीं होता है। मुदा लेकिन उदा दौड़ी गाड़ी चढ़े कर कारण रहे हमरे कर गांव कर स्टेशन में गाड़ी थोड़े देरी ले थड़ुआएला। तो उदा दौड़ी या भागा भागी सिर्फ इसलिए था ना कि गांव का स्टेशन में बहुत कम समय के लिए स्टेशन में गाड़ी रुकती थी, थड़ुआएला मतलब कि खड़ा होती थी। हिने थड़ालक की नहीं और हुने सीटी मारलक गार्ड। तो इधर खड़ा होता भी नहीं था गाड़ी और उधर गार्ड सीटी मार देता था गाड़ी को आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। चढ़वैया मन आसे पास कर गांव कर रहना, जो गाड़ी में जो चढ़ते हैं, रेलगाड़ी में जो चढ़ने वाले लोग हैं वो आसपास के गांव वाले लोग हैं। लगभग सभी खेती बाड़ी और बन पतरा कर फल फूल के रांची तक लेगत रहें और बेच खोज के दो पैसा कमात रहें, जेकर से आपन और आपन परिवार कर पेट भरे कर जुगुत बैठात रहें। तो इसमें है लेखक कह रहे हैं कि आसपास गांव के ही लोग रहते हैं और लगभग सभी लोग खेती बाड़ी करते हैं और वन पतरा कर फल फूल। देखिए वन पतरा का मतलब होता है, एक होता है वन, वन का मतलब होता है जंगल, और पतरा जो होता है ना वो वन का ही छोटा भाई होता है, छोटा रूप होता है समझिए एक तरह से, ठीक है। जिसमें पेड़ तो होते हैं लेकिन कम होते हैं, उतना घने नहीं होते हैं, तो उसको हम लोग पतरा कहते हैं, ठीक है। तो जितना भी वन पतरा से जो फल होता है, फूल होता है, वही सबको तोड़ के, दत्तुन होता है, पतई होता है, वही सबको तोड़ के लोग रांची ले जाते हैं और बेचते हैं, और जो आमदनी होती है उसी से वो अपने खाते हैं और अपने परिवार को भी खिलाते हैं, ठीक है।
यहाँ पर देखिए लिखा हुआ जुगुत बैठाए रहे। जुगुत बैठाए रहे का मतलब होता है जुगाड़ बैठाते हैं, ठीक है, जुगाड़ करते हैं। आगे है भौजी अपन मूड़ ऊपरे पतरा से काटल दतुन कर बोझा के बोह के सरई पतई कर बीड़ा के पीठ में बेतराले रेलगाड़ी में चढ़े कर तिहा कर करत रहे। अब भौजी जो है, जो भाभी हैं, लेखक की भाभी, वो अपने मूड़ तरे अपने सिर के ऊपर पतरा से काटल, मतलब कि वही बन का जो छोटा रूप मैंने कहा, तो पतरा से काटा हुआ जो दतुन का बोझा जो होता है ना, उसको सिर में बोहते हैं। और सरई पत्ते का बीड़ा, देखिए पत्ता होता है सखुआ का पेड़ होता है, तो उसी को यहाँ पर सरई पत्ते कहा जाता है, ठीक है। उसके पत्ते बहुत चौड़े चौड़े होते हैं, तो उसी से हम लोग पत्तल बनाते हैं, प्लेट बनाते हैं, ठीक है। पत्ते का जो प्लेट बनता है ना, वो सखुआ पत्ते से बनता है, सरई पतई से बनता है, ठीक है। तो सरई पतई कर बीड़ा के पीठ में बेतराले, पीठ में बेतराले मतलब पीठ में लादे हुए रेलगाड़ी में चढ़ने की तिहा करत रहे। तिहा करत रहे का मतलब होता है कोशिश कर रही थी, ठीक है। मोर हाथ में कोनो नहीं रहे, से ले मोय चट के गाड़ी में चढ़ जाए रहूं। और लेखक के हाथ में कुछ नहीं था, इसलिए लेखक कह रहे हैं कि मेरे हाथ में कोई कुछ नहीं था, से ले, से ले मतलब कि इसीलिए लेखक जो है वो गाड़ी में जल्दी से चढ़ जाते हैं, चट के चढ़ जाते हैं मतलब कि जल्दी से चढ़ जाते हैं। मुदा गाड़ी में भीड़ कर चलते दुराए ठीन थड़वाले रहो। अब गाड़ी के अंदर बहुत भीड़ था, इसीलिए दू, दूरा के पास, यानी कि जो दरवाजा होता है ना रेल रेलगाड़ी का दरवाजा, वहीं पर थड़वाले रहो मतलब कि खड़े थे। भौजी के देख के मोय कहलो, देव भौजी दत्तुन कर बोझा के तले चघू, नहीं तो गाड़ी छूट जाए। अब लेखक जो है वो कहते हैं कि भौजी आप अपना दत्तुन का जो बोझा वो हमको दे दीजिए और आप चढ़िए, तले चढ़ू, तले का मतलब होता है बाद में और चघू का मतलब होता है चढ़िए, ठीक है। नहीं तो गाड़ी छूट जाए, नहीं तो गाड़ी छूट जाएगी, ठीक है। मोय ओकर बोझा के दूरा भीतरे खींच भीतरा लो, तले भौजी चढ़ना ऊपरे। और मैं क्या करता हूँ कि उनका बोझा को दूरा की तरफ खींच लेता हूँ और तब भौजी चढ़ जाती है। मोके देख देख के कहला बड़ा कचकच होवेला हो बोझा लेके चढ़े उतरे में, मुदा का करब करके होवेला। अब भाभी जो है, भौजी जो है, वो लेखक को कहती हैं कि बहुत कचकच होता है जी, बहुत परेशानी होता है जी, परेशानी को हम लोग कचकच भी कहते हैं, बहुत कचकच होता है जी बोझा लेके उतरने चढ़ने में, मुदा का करब, मुदा का करब का मतलब होता है लेकिन क्या करेंगे, करना ही पड़ता है, करके होएला। तले पूछना है तो रहो रांची जा था का, तो भाभी जो है वो लेखक से पूछती है आप भी रांची जा रहे हैं क्या? तो लेखक का क्या कहते हैं, मोय कहलो का कहब भौजी, गोड़ में बालतोड़ हो जाए है, आप तो बड़का घाव हो गलक। तो लेखक जो है वो कह रहे हैं कि भाभी क्या बताएं, गोड़ में मतलब कि पैर में बालतोड़ हो गया है, बुर्रा हो जाता ना बालतोड़, तो वो हो गया है, अब तो बड़का घाव हो गलक, और वो बलतोड़ जो वो बड़ा हो गया, बड़ा घाव हो गया है, घाव हो गया मतलब कि जख्म हो गया है। गोटा गोड़ के टाइम दे है के हिठे को भूले के मस्कल बुझाते ओके डॉक्टर के दिखाए जात हूँ। लेखक जो है वो कह रहे हैं गोटा गोड़ के टाइम दे मतलब पूरे गोड़ को टाइम दिया, टाइम दिया का मतलब होता है खींच दिया है, ठीक है, उसी को हम लोग टाइम दे लेखा ऐसे कहते हैं। मतलब पूरे पैर में दर्द हो गया, सुन मतलब कि दर्द के मारे पैर हिलाने में दिक्कत हो रही है, तो उसी को कहते हैं टाइम देलक। हिटको भूले मुश्किल बुझाते, हिटको मतलब कि चलना, चलना को हम लोग हिटना बोलते हैं नागपुरिया में, तो चलना मुश्किल हो गया है। तो उसी को दिखाने के लिए जो लेखक जो है डॉक्टर के पास कहाँ जा रहे हैं, तो रांची जा रहे हैं। हमरे दुयो जन दुराए में ठड़ाले रही। अब ये दोनों लोग भाभी और जो लेखक हैं वो दोनों दुरा में ही खड़े थे। मोर बाइत सुन के भौजी दतुन कर बोझा के दुराए में एक बट ढलगाए दिलाएं और कहलाएं आवा हो बोझा ऊपरे बैठा। अब जो भाभी हैं मेरी बात को सुन के वो जो जब सुनी कि उनके पैर में बलतोड़ हो गया है, गुर्रा हो गया है और पूरे पैर में दर्द है, तो उसी को सुन के भौजी जो होती है ना वो दतवन का जो बोझा था उसको दूरा में एक तरफ ढलगा दिला। ढलगा दिला मतलब कि लुढ़का दिए, ठीक है, और कही कि आओ हो बोझा ऊपर बैठा, आइए बोझा के ऊपर बैठिए, दतुन का बोझा था उसी के ऊपर बैठिए। खड़ा होके जाबा होले पहुंचत ले तोहर गोड़ फूल जाए और बगरा बथी। खड़ा होके जाइएगा तो आपका पैर जो है ना पहुंचने से पहले आपका गोड़ फूल जाएगा, गोड़ मतलब कि पैर फूल जाएगा और बगरा बथी, बगरा बथी का मतलब कि बहुत दर्द होगा। मोय उनकर कोहल मुताबिक बोझा ऊपरे बैठ गेलो, गाड़ी हिलते डोलते सिटी मारते भागे के लागलक पटरी ऊपरे। अब गाड़ी जो है हिलते डुलते सिटी मारते हुए पटरी के ऊपर भाग रहा था, जा रहा था। मोर नजर कर आगू से गछ बिरिच नदी नाला खेत खरियान सब पाछे लुकते जात रहे। अब गाड़ी में आप जब खिड़की के पास बैठिएगा या दरवाजा के पास तो आपको ऐसा लगेगा कि, कि जितना भी पेड़ पौधा है, नदी नाला है, खेत खलियान है, सब पीछे की ओर भाग रहा है, ऐसा लगता है। रेलगाड़ी में बैठिएगा और खिड़की की तरफ से बाहर देखिएगा तो, या फिर दरवाजा के पीछे से बाहर देखिएगा तो ऐसा लगता है। मोर आगू में ठड़वाइल भौजी के देखलो, डांडा ले हेठे ठेवना से तनी नीचे तक लेपटाइल लुगा पेबंद लागल। लेखक जो है वो अपनी भाभी को देखते हैं कि उनके कमर से ठेवना से नीचे तक एक लुगा लपटल था। लुगा का मतलब होता है साड़ी या कपड़ा लपेटा हुआ था और जिसमें पेबंद लगल था। पेबंद लगल का मतलब क्या होता है, कपड़ा जब फट जाता है तो एक छोटा सा कपड़ा उसी के ऊपर साट देते हैं हम लोग और उसी को सिल देते हैं, तो उसी को हम लोग कहते हैं पेबंद लगाना। आगे है डंडा से ऊपरे गोटे फाटल जैकेट के ऊ पिंधले रहे। अच्छा, अब डंडा से ऊपर जो है वो फटा हुआ जैकेट जो ब्लाउज है वो पहने हुई थी। पतई कर बीड़ा के गोटेक फतलाही लुंगी से अपन पीठ में बांधले रहे। अब जो पत्तों का जो गुच्छा था, पत्तों का जो ढेर था, उसको फटा हुआ लुंगी से वो बांध के अपने पीठ में बांध ली थी। ठीक है, आगे है दतुन और पतई उनकर जमा पूंजी जेकर कमाई से दूर दिन ढकलाई, फिर बन जाबे दतुन काटबे पतई तोड़बे और शहर जाबे, बस यह रहे भौजी कर बागी जिंदगी कर बाचल डहर।
अब उसका जिंदगी किस तरह से बीत रहा है उसको यहाँ पर लेखक बतलाते हैं कि उसका जीविकोपार्जन वो किस तरह से करती है कि पतई और दतुन को बेचती है। तो जो दतुन और पतई है वो दो तीन दिन तक चलता है, फिर खत्म हो जाता है, तो फिर वो जंगल जाती है, दतुन और पतई बीच के लाती है, काट के लाती है और उसको फिर से बेचती है और जो पैसा रहता है उसी से कमाती खाती है। तो यही उसकी जिंदगी है, यहाँ पर यही कह रहे हैं लेखक। आगे है, गाड़ी अपन आखिरी पड़ाव में पहुंचे ले छिटपिटात भागे लाग रहे। गाड़ी जो है अपने आखिरी पड़ाव में पहुंचने के लिए छिटपिटात मतलब छटपटा के भाग रहा था, मतलब जल्दी जल्दी जा रहा था। भौजी कर बारे मोर सोच भी उतने बेग से मन के बेचैन कर ले रहे। अब जिस तरह से गाड़ी चल रहा है तो उसी उसी समय भौजी को देख के भौजी के बारे में, उसके जीवन के बारे में सोच रहे थे। उसी वेग से उनके मन को बेचैन भी कर रहा था उनका सोच। किसका सोच? भौजी का सोच। किसको? तो लेखक को। आगे है, मोय आपन से पूछलो आखिर ई आदमी कौन किस्म कर जीव है, एकर रूप कै बरन कर है, के हितेशी है, के के आदमी अपन कही। मोर आँख कर देखल बात है के जे दिन भौजी सालू संगे अपन दू गो बेटा के लेके गांव में आए रहे। अब लेखक जो है ना वो एक फिलोसफर की तरह सोच रहे हैं और इस लेख में कह रहे हैं हम लोगों को कि आखिर आदमी किस तरह का जीव होता है और इसका कै तरह का रूप होता है, किसको कहेंगे कि ये मेरा हितैषी है, किसको कहेंगे कि ये मेरा अपना आदमी है। मोर आँख कर देखल बात है कि, यानी कि मेरे आँख का देखा हुआ बात है कि जिस दिन भौजी सालू संगे अपन दू गो बेटा के लेके गांव में आए रहे, सालू के साथ अपने दो ठो बेटा को लेके गांव में आई थी, ठीक है। जेकर से भेटात रहे सेहे उनकर से दू गो बात गोठियाए खोजत रहे। अब जो भी भौजी से भेटाता था ना वो उनके साथ बात करना चाहता, दू ठो बात करना चाहता। गोठिया गोठियायत खोजत रहे का मतलब होता है बात करना चाहते थे, ठीक है। पिंधे ओढ़े कर ढंग और साड़ी जाकेट मन गांव कर जनाना मन से उनकर जुदा रहे। मतलब जिस जिस भा, भाभी की ये बात कर रहे हैं उनका पीढ़ने पिंधने ओढ़ने का ढंग, मतलब कि कपड़े पहनने का जो तरीका था और सलीका था वो और लोगों की जो गांव की और जो औरतें थी उनसे बिल्कुल जुदा था, बहुत डिफरेंट था। आगे है, भौजी कर भरल काया और गोल चेहरा कखनो मलिन नहीं रहत रहे। भौजी का जो शरीर उरीर था वो बहुत अच्छा था, सुडौल शरीर था और गोल चेहरा था और वो कभी गंदा से नहीं रहती थी, हमेशा साफ सुथरा रहती थी, परछन से रहती थी, ठीक है। मतलब साफ सुथरा से जो रहती है ना औरत लोग, उस उसी के बारे में बतला रहे हैं कि भौजी एकदम साफ सफाई के साथ रहती थी, ठीक है। वो सबकर संगे हंसते बतियात रहत रहे, चार जन उनकर आसरा करत रहे, मुदा ऊ केकरो आसरा नहीं करत रहे। सबसे वो हंस के मिलजुल के बातचीत करती थी और चार लोग उनसे, चार जन मतलब कि चार लोग उनसे आसरा करत रहे, माने और लोगों का वो मदद करती थी, लेकिन कभी वो दूसरे से अपेक्षा नहीं करती थी कि उन लोग भी मेरा मदद करें। मुदा वो केकरो आसरा नहीं करत रहे, इसका मतलब यही था। लेकिन वो किसी और से आसरा नहीं, आस ये नहीं लगाती थी कि कोई उसका हेल्प करे। किसका? भाभी का। आगे है, सालू कर मोरल पाछे ओहे भौजी के घूर घूर के डाइन धरेक और जर्माना भरवाइक में ओहे मन आगे आगे रहत रहे, जे मन सालू संगे बराबर पिए खाए ले भौजी के गोहरात रहे। और तो और उनकर जनमाल बेटा मन जेके उ आपन लहू पियाए के आड़ा ले साढ़ा कर रहे, से मन तक गवैया कर संग देख लाग रहे। अब इसमें कवि कह रहे हैं कि सालू के मरने के बाद, सालू उनके पति का नाम था, उनकी मृत्यु के बाद घूर घूर के डाइन धरे, घूर घूर के मतलब बार बार गांव वाले लोग और वैसे लोग जो उनके घर में आके पी के खा के जिसका भाभी ने हेल्प किया था, वही लोग इनको डाइन बताए, ठीक है, और डाइन बता बता के जुर्माना भरवाए थे। डाइन प्रथा को भी यहाँ पर चरितार्थ कर रहे हैं लेखक और बतला रहे हैं कि डाइन प्रथा कितनी खराब प्रथा है कि किसी को भी लोग डाइन बता के उनसे जुर्माना भरवाते हैं, उनको गांव से निकलवा देते हैं, बहुत से लोगों को जान मार देते हैं, ठीक है। तो इसी बात को लेखक जो हैं वो हम सबों के सामने रख रहे हैं कि देखो कितनी अच्छी चरित्र की नारी थी, कितना अच्छा व्यवहार था, हमेशा दूसरों की मदद करती थी, लेकिन जब इनके पति की मृत्यु हो गई तो वैसे लोग जो इनसे हेल्प लिया करते थे, वैसे लोग जो इनके यहाँ आते थे, खाते थे, पीते थे, वही लोग अब इनको डाइन करार दिए और डाइन बोल के इनसे जुर्माना भरवाए। तो लेखक इसी चीज को यहाँ पर उजागर कर रहे हैं। और तो और उनकर जन्माल बेटा जेके उ आपन लहू पियाए के आड़ा ले साढ़ा कर रहे हैं, से मन तक गवैया कर संग देख लायक रहे हैं। अब इसमें लेखक हैं वो कह रहे हैं और तो और इसका अपना खुद का बेटा लोग भी ना, जिसको अपना लहू पियाए के आड़ा से साढ़ा कर रहे हैं, आड़ा से साढ़ा, आड़ा बोला जाता है अंडा, अंडा जो होता है ना, अंडे से ना मुर्गी निकलता है, ठीक है, तो छोटा से बड़ा किए थे, इसका मतलब यही हुआ। एक, एक तरह का ये कहावत है आड़ा ले साढ़ा, ठीक है। तो आड़ा ले साढ़ा का मतलब है कि छोटा से पाल पोस के बड़ा कर देना, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि जो भाभी थी उनका बच्चा लोग भी जो था ना, वो भाभी का साथ ना देकर गवैया मन का साथ दिया था और भाभी को ही बुरा भला कहता था। आगे है ना पढ़े ना लिखे बजर मुरुख। अब तो भाभी के बेटा के बारे में लेखक यहाँ पर कह रहे हैं ना पढ़ना था उन लोग को ना लिखना था, एकदम मूर्ख लोग था। आगे पीछे कर कोनो बुझबे नहीं करें, माय कर रोगाल सोगाल समय से पहले बुढ़ियाइल काया से खटल कमाल कचिया और राइंद बांट के पोरसल भात के भैर उमन चिन्हत रहे। इनका जो बेटा लोग था उन लोग सिर्फ ये नहीं देख पाता था कि उम्र से पहले ही बूढ़ी हो जा रही है उसकी माँ, और उसके माँ का जो खटल कमाल कचिया था, खटल कमाल मतलब कि जिससे वो पैसा कमाती थी, अपना काम धाम करके जो पैसा कमाती थी, और राइंद बांट के पोरसल भात के भर उमन चिन्हत रहे, मतलब कि जो अपना वो खाना जो बनाती थी और जो कमाती थी बस उसी से उसका बेटा लोग को मतलब रहता था, नहीं तो और कोई मतलब नहीं रखता था, एकदम बजर मूर्ख लोग था।
ठीक है, उनका बेटा के बारे में लेखक यहाँ पर ये कह रहे हैं। आगे है, माए कोनो कहतक बोले हाथों छोड़क में उमन के देरी नहीं लागत रहे। माँ कुछ अगर कहती थी कि जाओ बेटा कमाओ खाओ या ऐसे कुछ भी काम करने के लिए कहती होगी, तो उस लोग को हाथ छोड़ने में भी, हाथों छोड़क मतलब कि माँ को मारते भी थे, इतना मूर्ख बेटा लोग थे। ठीक है, आगे है, गांव में बेगर काम कर ई खोर ले ऊ खोर खाली भूले काम रहे उमन कर, मुदा माय कर थितगर कमाए नहीं कर चलते खाइयो पिए कर डावाडोल हाल जब हो गलक तब वो कोढ़िया मनक के होश होलक। अब यहाँ पर लेखक हैं वो कह रहे हैं कि जब थितगर कमाई ने, थितगर कमाई का मतलब है ना कि रोजाना बेसिस पे कोई इनकम नहीं हो, तो उसी को हम लोग कहते हैं थितगर कमाई, कोई स्थिर कमाई नहीं हो, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं थितगर। भौजी का रेगुलर इनकम नहीं था, जिसके चलते खाने पीने में का स्थिति भी जो था ना वो डावाडोल हो गया। तो जब ये सब डावाडोल भी हो गया ना, तब वो कोढ़िया मना के होश आला, वो कामचोर, उनका बेटा लोग जो कामचोर था, कोढ़िया लोग था, इधर उधर फक्कड़ की तरह घूमते रहता था, उन लोग को होश आया। एक दिन माए के ओकर हाले छोड़ के अपने मनक पेट भरे के लिए दुयो बेटा गांव कर सरदार संगे गुजरात चल गए काम धंधा करे ले। अब बेटा लोग को जब होश आया ना कि भाई अब तो खाना पीना का भी डावाडोल हो गया है स्थिति, तो इसीलिए उन लोग ना अपना पेट भरने के लिए माए को अकेला छोड़ के गुजरात चल गया कमाने खाने के लिए। आज माए कहाँ रहेला सेकर खोज खबर लेवैया क्यों न खाए। हाड़ मांस कर सुखल काया, भीतरे ढुकल पेट में ओकर अन्न से भेंट है कि नहीं सेकर के को फिक्र नखे। अब माँ कैसी है इसका कोई खोज खबर नहीं लेता है बेटा लोग, ठीक है, उसका खोज खबर लेने वाला कोई नहीं है। हाड़ मांस कर सुखल, हाड़ मांस मतलब हड्डी और मांस का काया जो है वो सूख गया है। उसका जो भौजी का जो शरीर है ना, पहले कितना अच्छा सुडौल शरीर हुआ करता था, अब वो पूरी तरह से सूख गया है, ठीक है। भीतरे ढुकल पेट है, मतलब कि पेट बिल्कुल अंदर ढुक गया है, और उस पेट में अन्न है कि नहीं, मतलब भूखे है कि खाई है, इसका भी कोई फिक्र नहीं है, ठीक है, इसका फिक्र करने वाला भी कोई नहीं है। दुनिया पूत खातिर मोरेला, मुदा पूत जब कपूत हो जाएला तब नी रहल पूत से बेसी दुख देवेला। दुनिया जो है ना वो संतान के लिए मरता है, लेकिन संतान जब पूत जब कपूत हो जाता है ना, संतान जब मतलब कि बदमाश निकल जाता है ना, तब नी रहल पूत से बेसी दुख देवेला। तो मतलब कि अगर पूत नहीं है ना, संतान नहीं है, उससे ज्यादा दुख देता है। लेखक यहाँ पर ये कह रहे हैं, ठीक है। भौजी ले घर और बाहर समान है, भौजी के लिए घर और बाहर दोनों समान है। छुछा घर ढंगढगात है। छुछा घर का मतलब होता है खाली घर, घर में कुछ नहीं है। ढंगढगात है मतलब कि खाली है, एकदम बिल्कुल खाली, कुछ नहीं है। जहां रात बीतलक वहे घर, ना घरे आसरा ना बाहरे भरोसा। जहां रात बीत गया वही उसके लिए घर था भौजी के लिए, ठीक है। ना घरे आसरा ना बाहर भरोसा, ना घर में आसरा था ना फिर बाहर ही कोई भरोसा था। आगे है, शायद अगला स्टेशन पहुंच जाए रहे, गाड़ी सीटी मारे के लागलक और ओकर चाइल थिरायक लागलक। अब शायद, शायद का मतलब यहाँ पर क्या है, शायद अगला स्टेशन पहुंच गया था और गाड़ी सीटी मारे मारे के लागलक और ओकर चाइल थिराए लागलक। तो स्टेशन के पास पहुंच रही थी गाड़ी, ठीक है, तो सीटी मार रहा था और उसका चाल जो है वो धीमा होने लग गया था। थिराए का मतलब कि धीमा हो गया था, आहिस्ता हो गया था, ठीक है। तनी देर बाद गाड़ी खड़ा हो गलक, उतरैया चढ़ैया मन कर हड़बड़ी के देख के बुझालक जैसे आदमी कर ऊपरे चढ़ के आदमी पार हुई। अब उतरने चढ़ने वाले का जो हड़बड़ी को देख के लेखक कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि लोग आप आदमी के ऊपर है से चढ़ के आदमी लोग पार होगा, ठीक है। भौजी मोर आगे हड़ुआए दिलाए और मोके हिदायत दिलाए, देखबा हो ई मन तोहरे घावों के लगवाए देबाए। भौजी कर हिदायत से मोर जीव भर गलक। अब भौजी जो होती है ना, वो आदमी लोग तो उतर रहा था और चढ़ रहा था, तो करती क्या है कि लेखक को किनारे खड़ा कर देती है, हिदायत दिलाए। हिदायत दिलाए मतलब कि बोली उसको कि देखबा हो ईमन तोहरे घाव के लगवाए दे मैं, देखिएगा थोड़ा ख्याल रखिएगा नहीं तो ये आपका घाव को इन लोग लगवा देगा, उसमें चोट लगा देगा, ठीक है। भौजी कर हिदायत से मोर जीव भर गलक। भौजी जब इस तरह का हिदायत दी ना तो लेखक का जो मन है ना वो एकदम गदगद हो गया, एकदम जी भर गया, ठीक है। बुझालक गांव कर नाता ना जायत ना गोतिया मुदा कितना ख्याल। लेखक जो है वो गांव के बस एक नाते रिश्तेदार में आते हैं, वो ना ही उनके जात में आते हैं ना ही उनके गोतिया में आते हैं, माने गांव का बस एक नाता है कि दोनों एक ही गांव से हैं, ठीक है। न जात के हैं न गोतिया के हैं, मुदा कितना ख्याल, न जात के हैं न गोतिया के हैं, सिर्फ एक ही गांव के हैं, सिर्फ भौजी कितना ख्याल रख रही है। सो लेखक यहाँ पर कह रहे हैं, नाता कर देवर ले इतना बाथा कि आपने धक्का खाए के मौके के मौके अवड़ करेले व्याकुल। अवड़ करेले मतलब मुझे बचाने के लिए वो व्याकुल थी कि हमको चोट न लग जाए, मेरे घाव में चोट न लग जाए, जे में मोर घाव के क्यों ना लगवाए दे, तो जे में घाव में कोई चोट न लगवा दे, ये सोच के वो लेखक के आगे खड़ा हो जाती हैं भौजी और उनको बचाने लग जाती हैं, ठीक है। आपन आदमी के दुखक घड़ी में जे कर्तव्य करे चाहिए ओकरो से बैठ के उ करत रहे, ओकर व्यवहार के देख के बुझात रहे कि अगर उ पारतलाए होले मोर सब बाथा के ले लेतलाए, जहां दुनिया कर सब दुख के झेलत हैं तहां एक ठो और सही। अब इस इस आगे कह रहे हैं लेखक कि अपना आदमी जो होता है, अपने लोग जो होते हैं, उसको दुख के घड़ी में जे करतब करे चाहिए ओकरो से बढ़ के वो करत रहे। मतलब अपना आदमी लोग जो करता है ना दुख की घड़ी में, उससे भी ज्यादा बढ़कर भाभी कर रही हैं, ठीक है। और उनका व्यवहार को देख के ऐसा लगता है कि अगर उनसे होता, अगर पारतल नहीं मतलब कि अगर वो कर पाते तो मेरा सारा दुख दर्द को ले लेते। जहां दुनिया का सब दुख के झेलत हैं, दुनिया का सारे दर्द और दुख को जब झेल रही हैं, तहां एक ठो और सही, तो इतना दुख झेलिए रहे हैं तो एक ठो और दुख सही, ठीक है। आगे है, उनकर ले कोनो फर्क नहीं पड़त रहे, उनके लिए कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। भींजल लुगा में पानी छिटकले कने भींजे, कठुआइल हाथे बर्फों के छूले का बुझाई। लेखक यहाँ पर कह रहे हैं कि भींजल लुगा, भींजल लुगा का मतलब है कि भींगा हुआ कपड़ा। तो भींगा हुआ कपड़ा में अगर पानी का छींटा मारेंगे हम लोग तो अब वो कहाँ भींजेगा, वो तो पहले से भींग चुका है, ठीक है। और आगे है कि कठुआल हाथे बर्फों के छूले का बुझाए। कठुआल हाथे का मतलब हुआ कि हाथ एकदम सुन्न हो जाता है, ठंडा के दिन में होता है ना कि हाथ एकदम सुन्न हो जाएगा, ठीक है। हाथ जो सुन्न हो गया है उसमें अगर बर्फों को छुआइएगा तो का बुझाएगा। लेखक यहाँ पर यही कह रहे हैं कि कठुआल हाथे बर्फों को छूले का बुझाए। कतना बड़ा हृदय है भौजी कर। जे दिन गांव में बैठकी कर हकवा हुए रहे और भौजी के पहला धाव वो बैठकी में डाइन धर के जर्माना भरवाए रहे गवैया, से दिन तो मोय गांव में रहो। लेखक कह रहे हैं कि कितना बड़ा हृदय है भौजी का। जो दिन गांव में बैठकी हुआ था और भौजी को बोला गया था पहला धाव कि ये डाइन है और डाइन है इसीलिए इसको जुर्माना भरवाया गया था, उस दिन तो मोय गांव में रहो, मतलब कि मैं भी तो गांव में था। अपन मुहक आहार माटी के बांधा लगाए के जब जुर्माना भर लाए सेखो तो मोय जान लो। तो लेखक यहाँ पर यही कह रहे हैं, अपन मुहक आहार माटी, इसका मतलब है कि उनका जीने के लिए, उनका जीविकोपार्जन के लिए जो कमाने का साधन था, जैसे कि खेती का जमीन होगा, कुछ गाय होगा, बछिया होगा, छगरी पटरू होगा, तो सब सबको बंधा करके जुर्माना भरे थे। काहे जुर्माना भरे थे? काहे कि गांव वाले लोग इनको डाइन बोला था। तो जब वो जुर्माना भरी थी, इस बात को तो मैं जानता हूं, लेखक यहाँ इस बात को इस तरह से कह रहे हैं, ठीक है। ई धंधा गवैया एक धाव नहीं, तीन बरिस में ओके तीन दफे जुर्माना भरवा लें। अब इसी तरह से तीन साल में लोगों ने, गांव का लोग ने तीन बार उनको जुर्माना भरवाया था, ठीक है। उनकर सब खेत के अपने मन बांधा ले लें और एवजी में देवल रुपया के खा लें। तो उनका जो खेत खलिहान था उसको सबको ले, ले लिया और उसके एवज में जो पैसा मिलता था उसको दिया और फिर उससे जुर्माना भरवा लिया और सबको लूट बांट के लोग खा गया, ठीक है। आज इनकर जिए कर कोनो उपाय नहीं बाँचलक। इस सब बेरा का ले नी बैठकी में मोय गेलो, का ले भौजी कर ऊपरे होल अन्याय के नी रोकलो।
मोर ठिन तो सबे रहे, खाए के लिए अन्न, पिंधे के लिए लुगा, पेट भरे के लिए पढ़ाए, मोय का कर लो उनकर ले। अब यहाँ पर लेखक जो है वो काफी अफसोस कर रहे हैं, उनको काफी ग्लानि हो रहा है। वो सोच रहे हैं कि जब उनको डाइन ठहराया गया था उस समय हम भी तो थे, ठीक है, और ऐसा एक बार नहीं तीन तीन बार हुआ उनके साथ, ठीक है, और आज इनके जीने के लिए कोई उपाय नहीं बचा है। ये सब बेरा जो इस बैठकी में हम काहे नहीं गए, हम क्यों नहीं रोके, क्यों नहीं बोले कि ये डाइन नहीं है, काली भौजी के ऊपर होल अन्याय की नहीं रोक लूं, ठीक है, तो क्यों नहीं मैं अपने मतलब कि भौजी के ऊपर जो अन्याय हो रहा था उसको मैं क्यों नहीं रोक सका। मेरे मोर ठिन तो सबे रहे, मोर ठिन का मतलब है कि मेरे पास तो सब कुछ था, खाने के लिए अन्न था, पहनने के लिए कपड़े थे, पेट भरने के लिए मेरे पास पढ़ाई है लिखाई है, उसी से मैं कमा लेता हूँ। मैं कहाँ कर लूँ उन कर ले, मैंने उनके लिए क्या किया, मतलब मैंने भाभी के लिए क्या किया, लेखक बार बार ये सोच रहे हैं। आगे है, मोर ई ख्याल मोके भौजी कर सामने एकदम हीन और छोट बनाए दिलक। इस तरह का जो ख्याल है ना वो भौजी के सामने जो है वो लेखक को बहुत ही छोटा बना देता है और लेखक को बहुत खराब लग रहा है इस बात को सोच के। काहे? क्योंकि देखिए लेखक के पैर में घाव हो गया है, भौजी जान रही है कि ये भी उन गवैया लोग में थे जो उनको डाइन बोला था और उनसे हर्जाना भरवाया था, लेकिन भी भौजी आज हेल्प कर रही है लेखक का। तो यही इसीलिए लेखक को आज बहुत खराब लग रहा है बात को सोच के कि हम भाभी का हेल्प काहे नहीं की उस समय, ठीक है। आगे है, मोके बुझालक भौजी कर जिंदगी के घवाइल करक में कहों नहीं कहों से मोहो दोषी हूँ। अब लेखक को ऐसा लग रहा है कि भौजी का जिंदगी को जो हम खराब कर दिए, घवाइल कर दिए, घवाइल मतलब घायल कर दिए, खराब कर दिए, ठीक है, घवाइल करक में कहों नहीं कहों से मोहो दोषी है, किसी ना किसी तरह से मैं भी दोषी हूँ, यानी लेखक भी अपने आप को यहाँ पर दोषी मान रहे हैं। मोर मन में ढुकल ई अपराध बोध से छुटकारा पावे के लिए मोर जीव छटपटाए लागलक। अब इस तरह का जो अपराध बोध जो हो गया था, जो अपराध किए हैं लेखक, उससे छुटकारा पाने के लिए उनका मन जो है ना वो छटपटाने लग गया। ओकर मुंह कर अन्न से लेकर सुख कर दिन सबके तो उनकर से ई समाज लूट लेलक, फिर एकर से ओकर का नाता। ठीक है, यहाँ पर लेखक जो है वो बोल रहे हैं कि भौजी जो है उनसे तो ये समाज सब कुछ लूट लिया, उनका सुख का दिन लूट लिया, उनका सुख सुविधा का अन्न का जो साधन था वो सब सब कुछ इस समाज लूट लिया है, छीन लिया है, उनको इनका जिंदगी को खराब कर दिया है, लेकिन भी किस तरह का ये नाता है जो ये निभा रही है, एकर से ओकर का नाता। ठीक है, तो भौजी जो है किस तरह का नाता को निभा रही है। मुदा आइज ससुरार कर अनजतियाए सही देवर कर नाता से बांधल डोर के उ नी तोरे पारलें, मोर दुखक संगी ओहे बुझालें, सेहे ले मोर आपन रहे उठीन। अब लेखक जो है वो कह रहे हैं मुदा लेकिन भौजी जो है वो तो ससुराल आई थी, ससुराल गांव में आई थी, और लेखक जो है उनसे इनका कोई नाता होता नहीं था, वो उनकी जाति के भी नहीं थे। अनजतियाए मतलब कि उनके जाति के नहीं थे, बस देवर का नाता था। और उस नाता को उस नाता को से बांधल डोर के वो नहीं तोड़े पारला, उस नाता का डोर को जो है ना वो नहीं तोड़ पाती है। लेकिन और मोर मेरे दुख के संगी ओहे बुझा लें, सेहले मोर अपन रहे उठिन। तो अभी जो है यही जो थे वो अपना थे, लेखक के अपना वही भौजी थे उस समय उस जगह पे। उठिन मतलब कि उस जगह पे देवर कर नाता से बांधल डोर के वो नहीं तोड़े पारले। भौजी जो है वो भौजी और देवर का जो नाता था, रिश्ता था, वो कोई जाति का नहीं था या कोई लोग रिश्तेदार के नहीं थे, गोतिया भी नहीं थे, बस गांव में भौजी और देवर का एक नाता था, उसको भौजी नहीं तोड़े नहीं सके, नहीं तोड़े पारले, ठीक है। और मेरे दुख में वही जो है वही बुझा लें, मेरे दुख को वही समझ पाए और अपन रहे उठिन, और वही उस समय अपना थे उस जगह पे, ठीक है। आपन और पर कर पहचान रिश्ता नाता से नहीं होवेला, इके तो समय पहचान करेला। कौन अपना है कौन पराया है, रिश्ता नाता ये सब का पहचान ना खराब समय पे ही होता है, ठीक है। समय के साथ समय के साथ ही रिश्ता नाता का पहचान होता है, लेखक यहाँ पर ये कह रहे हैं। एक दोसर खातिर एक दोसर कर करल व्यवहार से एकर पता लागेला। एक दूसरे के लिए जो व्यवहार हम लोग रखते हैं, एक दूसरे का जो हम लोग मदद करते हैं, उससे पता चलता है कि रिश्ता नाता क्या है। भौजी अपन जन्माल बेटा मन कर माय रहे, मुदा उमन ऊ मोरी की बाची सेकर ख्याल नहीं करके उके एकला छोड़ के चल गए। अब यहाँ पर लेखक कह रहे हैं उनका सबसे अपना कौन हो सकता था? अपना जन्माया हुआ बच्चा, अपना जन्माया हुआ बेटा भी जो है ना उनका अपना नहीं था। भौजी मरेगी कि जिंदा रहेगी इसका ख्याल नहीं करके उसको अकेला छोड़ के उनका बच्चा लोग चल गए। माए बेटा से बैठ के नजीक कर नाता और का होवेला, माँ और बेटा से बड़ा रिश्ता और क्या होता है, लेखक यहाँ पर कह रहे हैं। ओहे ठीना आन गांव में जन्मल भौजी कर ससुराइर कर नाता कर मोय दोसर जाइत कर देवर देव ले उनकर एतई अपनैत भरल व्यवहार। अब यहाँ पर लेखक कह रहे हैं अब मैं जो हूँ उन्हीं का गांव का ससुराल गांव में आई थी ना, तो गांव का बस मैं एक देवर। ओहे ठीना ओहे ठीना आन गांव में, ओहे ठीना का मतलब है कि उसी गांव में मैं भी जन्मा हुआ था और बस भौजी देवर का रिश्ता बन गया बस, ठीक है। देव ले उनकर एतई अपने भरल व्यवहार, और उसके लिए वो इतना अपनापन दिखला रही है भाभी, ठीक है, और इतना अच्छा व्यवहार कर रही है, अपनापन वाला व्यवहार कर रही हैं। आगे है गाड़ी फिन सिटी मारलक और आगे रवाना होलक, डब्बा भीतरे कर कूदा कूदियो थिरालक।
गाड़ी जो है वो सीटी मारा और गाड़ी आगे बढ़ा और डब्बा, रेलगाड़ी का डब्बा के अंदर का जो कूदा कूदियो जो था, लोग जो उतर चढ़ रहे थे वो सब रुक गया। मोय धीरे धीरे उठ के खड़ा होलो और भौजी के कहलो, छोड़ा भौजी ई दतुन और पतई बेचे कर धोकड़ जीना के तोहरे गांवे में रहा। तो मैं धीरे धीरे, लेखक जो है वो धीरे धीरे खड़ा होते हैं और अपनी भाभी से कहते हैं, छोड़िए भाभी ई दतुन और पतई बेचने का आप छोड़िए, आप गांवे में रहिए, तोहरे तो एकला जीव हा, दुई बेरा कर खाए और साल में चार गो लुगा मोय देमू तोहरे के। आप अकेला जीव हाँ, आप अकेली रहती हैं और आप दो बेरा का खाना खाते हैं, दो समय का, दो बेरा का मतलब कि दो समय का खाना खाते हैं और साल में चार गो लुगा मोय देमू, दो समय का खाना और साल में चार लुगा मतलब चार साड़ी या चार कपड़े जो है वो मैं दूंगा, ये लेखक कहते हैं। भौजी कोनो ने बूझना है का कहला हो। भाभी जो है वो समझ नहीं पाई, कुछ भी नहीं समझ पाई और लेखक से पूछती हैं का कह रहे हो जी, तोहरे भौजी संगे ठठा कराला, आप भौजी के साथ मजाक कर रहे हैं, ठठा कराला मतलब कि मजाक कर रहे हैं। मोय कहलो सच्चे कहत हूँ भौजी, मोय देमू तोहरे के खाए पिंधे के मुदा बदली में तोहरों के काम करे खोई, बिहान से सांझ तक मोर बारी कर कुंबा में बैठ के गरू छगरी के देखे खोई। अब लेखक हैं वो कहते हैं मैं सच कह रहा हूँ भाभी, हम आपको देंगे खाने के लिए, पिंधने के लिए, लेकिन बदली में आपको भी काम करना होगा। बिहान से सांझ तक यानी कि सुबह से शाम तक मेरे बारी में मतलब कि मेरा खेत में, मेरे खलिहान में कर कुंबा में बैठ के गरू छगरी के देखे खोई। गरू छगरी जो आ जाता है खेत खलिहान में ना, उसको आपको देखना होगा। गरू छगरी जे बारी कर फसिल के चैर के बर्बाद कर देवे ना, ओके तोहरे बचाबा। जो गरू छगरी जो है, गाय हो गया, बकरी हो गया, वो सब जो खेत में घुस जाते हैं और फसल को चर देते हैं, खा जाते हैं, तो उसी को आपको बर्बाद होने से रोकना होगा, आप ही उसको बचाइएगा, ठीक है। ओहे तोहर खाए पिए पुराए दे, मौके का ऐदका देखोई और भौजी मोर बात के मान लेना, तो वही है जो आपका खाने पीने का पूरा देगा। अब मौके का ऐदका देखोई, मुझे कुछ का ज्यादा थोड़ी देना होगा आप। और भौजी जो है मेरी बात को मान लेते हैं। मोके बुझालक मोर घाव तो दो चार दिने भर जाई, मोर गोड़ बथा तो भुलाई जामू, मुदा भौजी कर मन कर जखम के जखम जे ओकर कर्जा के दिन रात बेधत है का कहियो भरी, जे जखम उके गांव और समाज से मिल है का भौजी उके कहियो भुलाए पारमाए। मोके तो बस उ जखम में तनी एकन मरहम लगाए कर कोशिश कर हूँ। अब यहाँ पर लेखक जो हैं अपने लेख के माध्यम से पूरे समाज से, पूरे गांव वालों से और हम सबों से पूछ रहे हैं कि क्या ये जख्म वो भूल पाएगी जिसको समाज ने फौजी को डाइन बोल के उनसे सारा कुछ उनसे जो छीन लिया, उनका इज्जत छीन लिया, उनका अन्न धन छीन लिया, ठीक है, उनका सुख का दिन छीन लिया। तो ये जख्म जो उनके सीने में है, उनके दिल में है, ये जख्म को क्या कोई भर पाएगा?
मैं तो सिर्फ उस जख्म में थोड़ा सा मरहम लगाने का कोशिश कर रहा हूँ। तो यही है कहानी जख्म और उसका भावार्थ। I hope आप इस कहानी को बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। अब इससे रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकेंगे उसको एम सी क्यू के फॉर्म में मैं अपने अगले वीडियो में लेकर आऊंगा। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने सजेशंस कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए EDUANKURAN चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।